Hello friends, welcome to my channel pro sound and technology. तो आज का video का टॉपिक है Soundcraft S I impact versus Soundcraft S I expression three. तो दोनों में क्या बेसिक अंतर है और दोनों ही हरमन प्रोडक्ट है और दोनों ही soundcraft का एक पुराना और एक नया मॉडल है। तो चलिए इन दोनों का बेसिक डिफरेंस क्या है वो देखेंगे। ऑन mixer में क्या डिफरेंस है दिखाएंगे आज आप लोगों को। तो चलिए video को शुरू कर दें और channel में नया है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि इस channel में हर दिन जो है pro audio रिलेटेड अपडेट और pro audio में जितना भी टिप्स एंड ट्रिक्स है वो शेयर करता हूँ। तो चलिए फिर से एक बार शुरू करते हैं। तो ये है si impact Soundcraft का और ये है आपका si expression. जगह थोड़ा शॉर्ट है इसलिए दोनों mixer को ऐसे करके रखना पड़ा है। तो दोनों का भी कर लेते हैं पावर ऑन। तो चलिए देखते हैं, पहले करते हैं si expression को, सॉरी si impact को power on. Si impact में एक ही पावर स्विच दिया गया है और उसी तरह साइड में अगर si expression देखें तो इस एक्सप्रेशन में दो पावर स्विच दिया गया है। एक मेन पावर स्विच जो कि आप पीछे देख पा रहे हैं, एक पावर स्विच, और ये एक बूटअप स्विच या पावर स्विच भी बोल सकते हैं, जो वन टच से ऑन होता है। तो ये भी ऑन हो गया और आपका si impact भी ऑन होने वाला है। जो प्रोसेस चल रहा है, बूटअप प्रोसेस चल रहा है और देखिए si expression भी बूटअप प्रोसेस में चालू हो गया। तो अभी स्टार्ट होने वाला है si impact। अगर si impact और si expression का बारे में किसी को क्वेरीज है, कुछ जानकारी चाहिए तो इसके रिगार्डिंग si impact के ऊपर मैंने एक पहले video बनाया था, उसका लिंक आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन दोनों में मिल जाएगा, आप जाके ज़रूर चेक कर लीजिए। नहीं तो video के एंड में भी मैं इसका डिस्क्रिप्शन video के एंड में मैं इसका लिंक डाल दूंगा, तो ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और देखिए जैसे कि si expression ये भी ऑन हो गया और si impact दोनों ही ऑन हो गया, ठीक है। तो पहले जानते हैं si impact के बारे में। Si impact में आपको आ, हर channel के लिए जो है एक छोटा डिस्प्ले, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, जो कि लेफ़्ट साइड में आ, mixing console का लेफ़्ट साइड में आपको देखने को मिलेगा कंप्रेसर का इंडिकेशन, मतलब कंप्रेसर का डीबी मीटर, और राइट साइड में आपको इनपुट सिग्नल का डीबी मीटर कितना है देखने को मिलेगा।
और इसके साथ एक on off on off switch या इसको म्यूट स्विच भी बोल सकते हैं, सोलो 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 स्विच और एक सिलेक्टर स्विच, मतलब जो digital का खासियत है सिलेक्टर स्विच वो है। और इसके साथ आपको hundred M M motor control fader देखने को मिलता है। ये था एक channel का रिव्यू। अभी चलते हैं एस I expression में। एस I expression का भी आपको सेम देखने को मिलता है, लेकिन इसमें जो है कोई डिस्प्ले नहीं दिया गया। मतलब जो है analog mixer में अगर आप किसी channel को, अगर इस channel को मान लीजिए तबला देना चाहते हैं तो इसको इसके ऊपर लिखना पड़ेगा तबला। तो ये जो फीचर्स है ये si impact में ओवरकम किया है कंपनी ने। तो इसमें जो है एक डिस्प्ले दे दिया गया जिसमें से आप नाम सेव करके रख सकते हैं। और बाकी सारे जो फीचर्स है जैसे कि लेफ़्ट साइड में आपको mixing console का लेफ्ट साइड में आपको कंप्रेसर का मीटर एंड राइट साइड में सिग्नल प्रेजेंट का मतलब, मतलब कितना डीबी का सिग्नल इनपुट हो रहा है उसका प्रेशर देखने को मिलेगा। तो ये था, जैसे कि देखिए आप si impact में आ, हमने सेव कर लिया था एक, देखिए जैसे कि channel वन का नेम तबला आ गया। तो इस channel नेम को भी आप एडिट कर सकते हैं। एडिट करने का प्रोसेस है, आपको जाना है इनपुट में और सिलेक्ट करना है कोई भी channel को। मतलब मान लीजिए हम channel फोर को सिलेक्ट करते हैं, जैसे कि देखिए channel फोर लिखा रहा है ना, तो channel फोर को आपको आ गया, अभी पहले से दिखाते हैं। इनपुट भी सी है, channel फोर आ गया, जो कि channel फोर को हम सिलेक्ट किए थे। अभी चलते हैं channel फोर फोर के ऊपर, इसको हम बैक करेंगे और इसमें मान लीजिए मेरा नाम दे देते हैं, यस, तो अप्लाई कर देंगे। देखिए channel फोर का नेम भी चेंज हो गया, देख पा रहे हैं। ऐसे ही आपको ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि channel वन में हम तबला दिए थे, ढोल, गिटार और उसके बाद मानस। तो ऐसे ही आप इसमें एक फीचर्स, ये फीचर्स कंपनी ने ऐड किया है, कंपनी ने ऐड किया है, जैसे कि आपको पता चले आप किस channel में कौन सा इनपुट कर रहे हैं। लेकिन ऐसा एक्सप्रेशन में आपको क्या करना होगा, आपको सिर्फ नीचे कोई स्टेप मारना होगा और उसके बाद ही लिख के रखना होगा, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा इसमें कौन सा सॉफ्टवेयर, सॉरी, कौन किस channel में क्या आप इनपुट किए हैं। तो और लुक की बात करें तो इन इनका si impact का लुक बहुत छोटा साइज है और si expression थोड़ा बहुत बड़ा है। और इसके बड़े बड़े होने का रीज़न यही है क्योंकि इसमें एक लैपटॉप या आईपैड रखने का एक स्पेस दिया गया है, जो कि si impact में आपको स्पेस नहीं मिलता। और इसका जो इनपुट फीचर्स है, मतलब आप इस mixer को, दोनों ही mixer में आप अप टू एट्टी channel मिक्स कर पाएंगे। मतलब अभी जो फीचर्स है ये इससे ज़्यादा है, एक सौ सात तक माइक आप इनपुट का मिक्स कर पाएंगे, लेकिन वो आपको इस mixer में नहीं मिलता। और इस mixer में आपको जो ऑन बोर्ड मिलेगा, आपको थर्टी टू channel इनपुट मिलेगा इसमें भी, और इसमें भी thirty two channel input with four F X engine और उसमें भी फोर एफ एक्स इंजन, ये दोनों में सिमिलर है, लेकिन इसमें एक अलग सेटअप है और उसमें एक अलग सेटअप है, उसके बारे में आगे बात करते हैं। तो इसमें जो है आपको डिस्प्ले का तो फीचर्स बता ही दिया। अभी चलते हैं पैरामीट्रिक EQ और जो इनपुट फीचर्स सारे जो है देखने के लिए। इनपुट फीचर्स गेट, कंप्रेसर दोनों ही सेम है और जो ये ऑप्शन इनपुट फीचर्स ये भी सेम है। मतलब जो इनपुट फीचर्स है phantom power, phase reverse, gain trim और हाई पास फिल्टर जो कि आपको इसको ऑन करके करना है। और कंप्रेसर भी सेम है, अटैक, रिलीज, डेप्थ, थ्रेशोल्ड और साइड चेंज और दोनों side chain, high pass filter का साइड चेंज, लो पास फिल्टर का साइड चेंज दोनों में देखने को मिलता है। और इसमें भी देखिए as is as it is same है, दोनों का ही आ, दोनों के देखिए input level, phantom power, phase reverse, gain trim, high pass filter जो कि ऑन करना है। उसके बाद है अटैक, रिलीज, डेप्थ, थ्रेशोल्ड और साइड चेन के लिए एल पी एफ और साइड चेन के लिए एच पी एफ, दोनों ही सेम है। कंप्रेसर के भी अटैक, रिलीज एंड थ्रेशोल्ड जो है सेम है और जो है sorry attack, release, gain and threshold ये भी सेम है। और इसमें जो डिफरेंस है वो बेसिकली इको पैरामीट्रिक EQ जो channel का पैरामीट्रिक EQ है उसमें डिफरेंस है। तो अभी चलते हैं इसका पहले EQ देखते हैं, जो कि इसमें भी फोर बैंड पैरामीट्रिक EQ देखने को मिलेगा। High high pass sorry H F high frequency, H I H I mid, mid frequency, low mid and L F. और इसके साथ आपको फ्रीक्वेंसी को चेंज करने के लिए ऑप्शन दे दिया गया है, कौन सा फ्रीक्वेंसी को आप चेंज करना चाहते हैं। और इसके साथ आपको क्वालिटी फैक्टर दो नहीं देखने को मिलता है, जो कि हाई मिड के लिए एंड लो मिड के लिए इसका क्वालिटी फैक्टर दिया गया है। लेकिन आप अगर si impact में आएंगे ना, तो si impact में आपको फ्रीक्वेंसी सारे दे दिया गया, चार ऑप्शन जैसे कि उसमें था, लेकिन क्वालिटी फैक्टर जो इसमें चारों पैरामीट्रिक EQ के लिए इंडिविजुअली दिए दिए गए, जो कि उसमें नहीं था, मतलब si expression 3 में नहीं है। ये फैसिलिटी आपको दिया गया है si impact में। और जो है ये बेसिकली आउटपुट सेक्शन के लिए, डीले स्पीकर के लिए, और ये पैन जो है पैनोरामिक कंट्रोल जो कि आपका लेफ्ट और राइट को बैलेंस करने के लिए दिया गया। और बाकी जो फीचर्स है लेफ्ट, एल आर, मोनो, ये तो सिलेक्टर स्विच है, ये भी सेम है। इसमें भी आपको चौदह ऑक्सिलरी बसेस देखने को मिलते हैं, मतलब इस mixer में आपको ऑन बोर्ड सोलह आउटपुट देखने को मिलेगा। और si expression 3 में भी आपको ऑन बोर्ड सोलह आउटपुट देख, चौदह जो है मिक्स बसेस है, मतलब auxiliary as a auxiliary as a group as a matrix आप चाहे तो जो भी हो असाइन कर सकते हैं। असाइनिंग के बारे में अगर किसी को क्वेरीज है तो मेरा पिछले video अपलोड था जो कि मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चेक कर लीजिए। और इसमें भी फोर मैट्रिक्स है, फोर एफ एक्स इंजन है जो कि आप देख पा रहे हैं, फोर एफ एक्स इंजन और processor one, processor two, processor three, processor four, four F X engine है, इस, इसको भी आप सेट कर सकते हैं। तो इसके रिगार्डिंग मैंने एफ एक्स प्रोसेसर के रिगार्डिंग मैंने एक video बनाया है, तो इसको भी आप जाके चेक कर सकते हैं। तो इसका इन दोनों mixer का फुल रिव्यू मैं पहले भी बना चुका हूँ, आप चेक जरूर कर लीजिए। तो अभी चलते ऐसा si impact के ऊपर। Si impact पे इम्पैक्ट में भी आपको फोर मैट्रिक्स और फोर एफ एक्स इंजन देखने को मिलता है। जैसे कि आप इसमें एफ एक्स करेंगे तो इसमें देखिए आप प्रोसेसर वन टू थ्री फोर ये सारे हैं। तो ये इनपुट फीचर्स है। अभी चलते हैं इसका जो डिस्प्ले मॉनिटर देखिए ये पेज में है आपका बी पेज में देखिए आपको 40 आ गया ना, तो अब इस सॉरी नहीं दिखा रहा, 40 हो गया। तो इस mixer को आप कैसे अप टू 80 channel इनपुट कर मिक्स कर पाएंगे, तो इसके लिए आपको कुछ मैडी, इसमें जो मैडी कार्ड है जो soundcraft का खुद डेवलप किया गया कार्ड है, इसका अगर आप चाहे तो दांते कार्ड भी लगा सकते हैं। मैडी एक मल्टीमीडिया इंटरफेस कार्ड है जो soundcraft खुद बनाते हैं, तो इसलिए इस इस mixer में आपको एक मैडी कार्ड इनबिल्ट देखने को मिलता है, और जो कि si expression में आपको इनबिल्ट मैडी कार्ड कोई देखने को नहीं मिलेगा। तो इसमें आपको अपडेट कराने के बाद आपको अप टू फोर्टी channel आ जाएगा, input mono input channel and stereo channel जो है आठ इनपुट देखने को मिलेगा। तो अभी चलते हैं इसका बैक साइड में, बैक साइड में क्या क्या डिफरेंस है वो देखने के लिए। Soundcraft si impact का बैक साइड में आपको एक ब्रांडिंग देखने को मिलता है जो कि विथ मॉडल और सीरियल नंबर देता है। उसके बाद इसमें हर channel के लिए फैंटम पावर का ऑन है, इंडिकेशन लाइट दे दिया गया 48 वोल्ट का, जैसे कि इस mixer में ऑन है इसलिए 48 वोल्ट लाइट ग्लो कर रहा है। और देखिए 16 जो है एक्सएलआर आउटपुट देखने को मिलता है। और ये ये साउंड इसके बारे में हम बता चुके हैं और कुछ अभी बताना नहीं चाहते, अगर फिर भी बता देते। ये हाईक्यू नेट है। हाईक्यू नेट होता है कि हरमन का खुद डेवलप किया गया एक डेटा लिंक कनेक्टर है, जिसमें कि आ, सारे हरमन प्रोडक्ट जैसे कि क्राउन, डी वी एक्स सारे में होता है। तो इसमें क्या होता है कि खुद एक जो ये हरमन प्रोडक्ट है और दूसरे के साथ आप कनेक्ट करते हैं तो खुद को पहचान जाता है कि हमारा हमारा फैमिली का मेम्बर है। तो इसीलिए हाईक्यू नेट का डेवलप किया है हरमन कंपनी ने। तो ये था वर्ल्ड क्लॉक, ये भी उसमें कॉमन है, इसका बारे में हम बता चुका हूँ। तो ठीक है, ये बूट लोडर है जो कि आप si expression में आपको एक स्विच देखने को मिलता है जो कि आपको सामने मिलता है। एक boot loader basically software update और सेटिंग्स वगैरह चेंज करने के लिए, इसको टेस्ट मोड में डालने के लिए सारे में ये बूट लोड का ऑप्शन दिया गया। इस बूट लोडर का क्या काम है, कैसे आप इस mixer को टेस्ट मोड में डाल सकते हैं, इसके रिगार्डिंग में भी एक video मैंने पहले बना चुका हूँ। तो ये देखिए इस mixer में जो खासियत है, इस mixer में आपको आठ जो है एक्सएलआर विथ कॉम्बो सॉकेट देखने को मिलता है। तो मतलब एक्सएलआर विथ कॉटरेज वा या वन पिन वा या वन बाई फोर जो भी one pin socket XLR with combo देखने को मिलता है, जो कि si expression में आपको सारे एक्सएलआर इनपुट देखने को मिलेगा। और इसके साथ आपको एक मैडी कार्ड जो मैं पहले पहले बता चुका हूँ, मल्टीमीडिया इंटरफेस, जो कि स्टेज बॉक्स के बॉक्स के साथ कनेक्ट करने के लिए, मतलब आपका इनपुट आउटपुट को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए इस मैडी कार्ड का यूज़ किया जाता है। ये बेसिकली मल्टीमीडिया इंटरफेस कार्ड है। तो ये था पीछे का सारे बैकग्राउंड। और इसमें आप और भी एक स्लॉट दे दिए गए, चाहे तो आप दूसरा भी कार्ड यूज़ कर सकते हैं तो इस सॉकेट को खोल के, लेकिन उसके लिए आपको अगर एक से हो जाता तो ठीक है, नहीं अगर और एक चाहिए तो आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो अभी चलते हैं si expression का पीछे के देख तरफ देखते हैं उसमें क्या है। एक्सप्रेशन के पीछे भी एक si expression 3 का ब्रांडिंग देखने को मिलता है और जो है इसका सीरियल नंबर और जो है इसका सीरियल नंबर आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर, ये देखिए प्रोडक्ट सीरियल नंबर, और इसमें भी साढ़े सोलह आउटपुट देखने को मिलेगा। और आपको जैसे बताया था कि इसमें भी फैंटम पावर के एलईडी दिया गया है। और जो है सोलह आउटपुट ये सारे हैं, और ये लाइन आउटपुट है, और जैसे कि ये ए एस इन और क्लॉक, तो ये था सारे फीचर्स। और ये है D link, sorry high unit connect करने के लिए पोर्ट। ये था फीचर्स सारे इसका बैकग्राउंड का। अभी चलते हैं सामने के कुछ बेसिक और डिफरेंस दिखाने के लिए आप लोगों को। तो इस mixer का सबसे बड़ी खासियत इसका जो डिस्प्ले साइज़ है वो थोड़ा बड़ा है, लेकिन वो उतना मायने नहीं रखता क्योंकि सारे जो स्क्रीन है ये सब स्क्रीन टच नहीं है, टच स्क्रीन है। जैसे कि आप ऐसे स्क्रीन लगाएंगे तो काम नहीं करेगा, कभी कभार करता है, लेकिन अब इस टच स्क्रीन है, सारे पैनल जो है टच स्क्रीन है। और si expression का डिस्प्ले थोड़ा छोटा है और लेकिन ये भी टच स्क्रीन है, दोनों में ही टच स्क्रीन आपको मिलेगा। और इसका जो आ, दूसरा ऑप्शन है, सारे डीबी मीटर वगैरह दोनों का ही सेम है। और आपका दोनों का ही हेडफोन आपको लेफ्ट साइड में नीचे की तरफ देखने को मिलेगा, ये वाला हेडफोन पोर्ट है और उसमें भी सेम है लेफ्ट साइड में नीचे में। और ये था दोनों का फीचर्स। अभी चलते हैं इसका वीसीए, जो कि आपको इस mixer में ऑन बोर्ड वीसीए देखने को मिलता है, जो कि वोल्टेज कंट्रोल एम्पलीफायर के नाम पे जाना जाता है। लेकिन एक ये नाम तो ऐसे analog नाम है, लेकिन इसका काम ऐसे digital होता है। मतलब वीसीए का काम है कि आप अगर आ, एक ड्रामारिस्ट ड्रामर को अगर दस माइक लगता है तो ड्रम सेट जैसे ड्रम किट होता है ना, अगर दस माइक लगते हैं तो आप दस माइक को एक ही फेडर से कंट्रोल कर पाएंगे, इसीलिए वीसीए का ऑप्शन दिए दिया गया। As it is as a group भी काम करता है। वीसीए का मतलब दोनों का मतलब अलग है, लेकिन आप एज ए समझने के लिए एज ए ग्रुप भी अगर कोई नया है तो इसको समझने के लिए एज ए ग्रुप भी आप बोल सकते हैं। तो वीसीए सेटअप कर सकते हैं, सेटअप में जाके म्यूट कर म्यूट पर म्यूट का भी आप सेटअप कर सकते हैं। जैसे वन सिलेक्ट करते हैं, अगर इस channel को सिलेक्ट कर लेते हैं, इन सारे channel को सिलेक्ट कर लेते हैं, तो अगर म्यूट करना है, जैसे कि ग्रुप म्यूट हो गया ना, देखिए सारे म्यूट वन को प्रेस करेंगे ना तो सारे जो है channel म्यूट हो जाएगा। अभी चलो रिलीज़ करते हैं। ये था ऑप्शन सेटअप का। और ये जो है ये फेडर पेज है ए बी सी डी, और ये जो है ई क्यू है। इसको अगर होल्ड करके रखें तो जो ग्राफिक्स ई क्यू बाईपास हो जाएगा। सॉरी, channel को सिलेक्ट करना है। तो ग्राफिक्स ई क्यू है, जैसे बताया था इसको होल्ड करेंगे तो बाईपास हो जाएगा। ग्राफिक्स ई क्यू इसमें भी थर्टी वन ब्रांड का ग्राफिक्स ई क्यू देखने को मिलता है, जो कि आपको डिस्प्ले में दिख जाएगा किसका कौन सा फ्रीक्वेंसी है। थर्टी वन फोर्टी ऐसे वाली फ्रीक्वेंसी है। ये सारे भी ऑटोमेटिक फेडर कंट्रोल जैसे कि ये हो गया सारे ग्राफिक्स इशू। ये हाई सेक्शन है और ये लो सेक्शन, सॉरी ये लो सेक्शन, ये अभी हाई सेक्शन दिखा रहा है आपको। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं लो एंड हाई, तो अभी इसको होल्ड करेंगे तो ये क्यू जो है बाईपास हो जाएगा। देखिए क्यू जो है बाईपास हो गया, मतलब जो ग्राफिक्स है वो काम नहीं करेगा अभी, और एज it is जो आपका पैरामीट्रिक ई क्यू होकर आउटपुट आ रहा है वही आएगा।
और ये जो दो है आउटपुट लेफ्ट एंड राइट, मतलब स्टीरियो आउटपुट और ये मोनो, इसको आप चाहे तो इंटरचेंज कर सकते हैं ये, लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड है। और इसके साथ आपको देखने को मिलेगा लेक्सिकॉन का एफएक्स प्रोसेसर, मतलब जो फोर रिवर्ब इंजन है वो लेक्सिकॉन का है। स्टूडर का जो है ये जो कलरिंग वगैरह, डिस्प्ले कलरिंग वगैरह है वो स्टूडर TECHNOLOGY है। बी एस एस का आपको इसमें ग्राफिक्स इक्वलाइज़र और डी बी एक्स का पैरामीट्रिक ई क्यू एंड जो है gate release, sorry compressor section, gate section, ये सारे है डी बी एक्स का प्रोसेसर। ये था इसके, इसमें भी सारे सेम TECHNOLOGY यूज़ किया गया है। और इस चारों में आप चाहे तो टैप डिले टैप भी कर सकते हैं, चारों एफएक्स के लिए टैप दिया गया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसमें टैप यूज़ किया गया उसमें नहीं है। तो और एक बात, इस mixer में भी ये जो TECHNOLOGY यूज़ किया गया इसमें भी सेम TECHNOLOGY यूज़ है, लेकिन इसका जो ये थोड़ा अपडेटेड है, ये थोड़ा बैकडेटेड है, लेकिन दोनों mixer परफॉर्मेंस के हिसाब से बहुत बढ़िया है। इसका प्राइस रेंज आपको डेढ़ से दो लाख के बीच में इसका प्राइस मिल जाएगा। और अभी चलते हैं इसका जो इसमें आपको सेटअप मिलेगा, जो कि म्यूट सेटअप या कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन उसके तरह वी सी ए में वी सी ए जो है इसमें नहीं देखने को मिलेगा। और ये और ये सोलो क्लियर है, मतलब सोलो मतलब पी एफ एल वाला बस ये है, तो ठीक है। और इसमें भी पी एफ एल का कंट्रोल जो है ये है, मतलब हेडफोन आउटपुट का कंट्रोल, और ये जो है आउटपुट पैच करेंगे तो ये सिलेक्टर स्विच, उसमें भी सेम स्विच है, सिलेक्टर स्विच, जैसे कि आप देख पा रहे हैं सिलेक्टर स्विच और ये हेडफोन स्विच। इस mixer को अगर पावर ऑफ करना है, जैसे कि ऐसा impact में आपको डायरेक्ट पावर स्विच है उसको ऑफ करना, लेकिन अगर ऐसा ही expression 3 में जाएंगे तो पावर ऑफ करने का एक प्रोसेस है, जैसे कि इस स्विच को आपको प्रेस करके रखना है, होल्ड करना है, और ये येलो लाइट जब ब्लिंक करेगा तब एक वन टच करना है, जस्ट पावर ऑफ हो जाएगा। लेकिन ऐसा impact में आपको डायरेक्ट पावर स्विच जो है, इसके पीछे जो पावर स्विच है उसको ऑफ करने से mixer ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो अगर इस, और एक बात, हाँ, ये जो प्रोग्राम अगर आप कुछ बैलेंस किए तो अगर store करना चाहते हैं, इसको store करने से एक स्नैपशॉट जो है ये ले लेता है और आपको स्नैपशॉट का नाम चेंज करके आप रख सकते हैं। उस स्नैपशॉट को आपके पेन ड्राइव में भी कॉपी करके रख सकते हैं, जो अगर दूसरा बैलेंस होगा। जो कि digital mixing console का एक एडवांटेज है कि आप अगर एक एक ही स्टेज सेटअप है, जैसे कि एक ही स्टेज सेटअप में अगर दूसरा जगह पर फिर वही बैंड जो है काम करेगा, तो आप सिंपली वो पेन ड्राइव को लगाइए, प्रोग्राम को जो प्रोग्राम प्रोग्राम आप सेव करके पेन ड्राइव में रखे थे उसको लगाइए और जस्ट वन टच से क्लिक करके ओके कर दीजिए। और जो जो channel में, जैसे कि हम जैसे तबला लिए थे channel वन में, फिर तबला का लगा दीजिए, बायां बायां तबला का, ये दायां तबला का हो गया, तो लगा दीजिए और एज इट इज़ आप सब रिकॉल कर दीजिए प्रोग्राम को, तो ये बैलेंस बिल्कुल हो जाएगा और आपका झंझट जो है एकदम फ्री हो जाएंगे। आप मतलब पाँच मिनट में बैंड, बैंड जो है बैलेंस हो जाएगा। analog की तरह इतना थोड़ा लेफ्ट राइट को करने का कुछ ज़रूरत ही नहीं है, मतलब पहले जैसे बैलेंस किए थे ना वो सेम आ जाएगा, एकदम एक्यूरेट आ जाएगा। यही digital का एडवांटेज है। और digital का एडवांटेज तो बहुत सारे, जैसे कि आपका लेक्सिकॉन का प्रोसेसर, मतलब कोई रिवर्ब प्रोसेसर हट जाता है, गेट कंप्रेसर प्रोसेसर हट जाता है, आपका ग्राफिक्स इक्वलाइजर हट जाता है। ये सारा है digital का एडवांटेज। इसके रिगार्डिंग भी मैंने पहले video बना चुका हूँ, अगर किसी को जानना है तो आपको आई बटन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और video के एंड में ज़रूर मिल जाएगा। तो चलिए घर में रहिए, सेफ रहिए और मास्क पहन के कहीं भी ज़रूरत हो तो ज़रूरत हो तो मास्क पहन के ज़रूर निकलिए। Thank you, thanks a lot. घर में रहिए। बेसिक डिफरेंस अगर इस दोनों mixer के बारे में किसी को कुछ क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप लोग बहुत सारा जो है सपोर्ट कर रहे हैं मेरे channel को और ज़्यादा सब और ज़्यादा सपोर्ट चाहिए आप लोगों का। Thank you, thanks a lot. आप लोग इतना ही सपोर्ट करते रहिए और channel को आगे बढ़ाने के लिए आप लोगों का सपोर्ट और प्यार के बिना ये पॉसिबल नहीं था। तो thanks a lot और थैंक यू वेरी मच. और ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए channel को।